नमस्कार दोस्तों, Shiksha91 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम assistant grade first, assistant grade first में जो आपकी H R, F and A और आपकी सी एंड एम एम और स्टेनो ग्रेड फर्स्ट की जो भर्ती आपकी एन पी सी आई एल में होने वाली है, अभी 18, 19 और 20 अप्रैल को जिसका एग्जाम होने वाला है N P C I L T M S जो साइट है आपकी तारापुर महाराष्ट्र में, तो उसके लिए इस परीक्षा का क्या-क्या आपका सिलेबस रहेगा, किस प्रकार से परीक्षा का आपका पेपर है वो रहेगा, पूरी लिखित परीक्षा में कौन-कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस होंगे, पूरा आज हम इसका एग्जाम पैटर्न है वो देखने वाले हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये ऑफिशियल इसका एडवर्टाइजमेंट है। इसमें असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट में आपकी जो भी पोस्ट है जैसे H R, F and A और आपकी सी एंड एम एम और स्टेनो ग्रेड फर्स्ट, तो इन सब के लिए हम जो लिखित परीक्षा का जो पूरा पैटर्न है वो देखने वाले हैं। तो इसमें ये जो एग्जाम होगी आपकी ओ एम आर बेस्ड होगी, कंप्यूटर बेस्ड भी हो सकती है। ये आपको अभी जो आपकी मेल पे आपका एडमिट कार्ड आएगा तब पता चलेगा कि ओ एम आर बेस आपकी रहने वाली है या फिर कंप्यूटर बेस्ड। अब लगभग एग्जाम ये होती है ये कंप्यूटर बेस्ड ही होती है। जो आपकी एग्जाम होगी ये दो टाइप से होगी आपकी। जो प्रथम चरण में जो आपकी एग्जाम होगी ये प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा जिसमें प्रारंभिक परीक्षा ये एक घंटे की आपकी एग्जाम रहेगी, और जो आपकी स्टेज सेकंड होगी एडवांस टेस्ट, ये आपकी मेन एग्जाम होगी, ये दो घंटे की आपकी एग्जाम रहने वाली है। जो आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा, प्रारंभिक जो परीक्षा होगी, इसमें आप देखते हैं शॉर्ट लिस्ट करने के लिए, ये सिर्फ स्टूडेंट को शॉर्ट लिस्ट करने के लिए ये एग्जाम है वो कंडक्ट करवाई जाती है। इसमें इसके जो नंबर है वो आपके मेन एग्जाम्स या फिर मेन जो आपकी फाइनल मेरिट बनती है उसमें नहीं जुड़ते हैं। तो ये आपकी जो एग्जाम होगी ये एक घंटे की होगी। इसमें टोटल 50 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन है वो आपका देख सकते हैं कितने नंबर का होगा, ये आपका प्रत्येक क्वेश्चन है वो 3 नंबर का रहेगा और नेगेटिव मार्किंग रहेगी। नेगेटिव मार्किंग में आपसे एक अंक है वो काट लिया जाएगा। 25 क्वेश्चंस होंगे वो आपके जनरल नॉलेज और आपके करंट अफेयर से रिलेटेड होंगे और 15 क्वेश्चंस है वो आपके कंप्यूटर नॉलेज के होंगे। वहीं 10 क्वेश्चंस हैं वो आपके इंग्लिश सिंपल जो आपकी ग्रामेटिकल इंग्लिश होती है उससे रिलेटेड 10 क्वेश्चंस आपके इस प्रकार से आपके टोटल 50 क्वेश्चंस इसमें पूछे जाएंगे। टोटल 150 अंक का आपका ये पूरा पेपर रहेगा। इसमें नेगेटिव मार्किंग है वो आपकी रहने वाली है। एक घंटे का समय है वो इसमें दिया जाएगा। ये सिर्फ आपका पासिंग मार्क रहेगा। इसमें अगर आपके इसमें पासिंग स्कोर दे रखा है कि you R E W S के लिए 40% और जो O B C, S C, S T, P W B D है उनके लिए 30% इसमें बताया गया है। तो ये मार्क्स जब आपके आ जाएंगे तो आप एडवांस टेस्ट है वो दे पाएंगे। अगर ये आप इतने अंक आपके नहीं आते हैं तो आप एडवांस टेस्ट है वो नहीं दे पाएंगे। एडवांस टेस्ट है वो आपका मेन एग्जाम है, उसी के नंबर है वो आपके फाइनल मेरिट में जुड़ते हैं। तो एडवांस टेस्ट आप देखते हैं किस प्रकार से होगा। तो एडवांस टेस्ट है वो आपका 2 घंटे का होगा, ये भी आपका 150 अंकों का ही होगा। इसमें भी टोटल 50 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। 50 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस होंगे, वो भी कौन कौन से सब्जेक्ट से होंगे, जिसमें आपकी जो क्वांटिटिव एप्टीट्यूड आपके 25 क्वेश्चंस होंगे वो मैथ के होंगे। मैथ के कितने क्वेश्चंस होंगे, मैथ के आपके 25 क्वेश्चंस होंगे। वहीं आपके जो रीजनिंग है रीजनिंग से आपके 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो क्रिटिकल रीजनिंग से आपके 25 क्वेश्चन होंगे, मैथ से भी 25 क्वेश्चन होंगे। तो इस प्रकार से टोटल 50 क्वेश्चन होंगे और 150 अंक का आपका ये पूरा पेपर रहेगा। इसमें भी आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो एक अंक रहने वाली है। तो इस प्रकार से ये आपका पूरा पेपर रहने वाला है। इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें भी ये पासिंग और बता रखा है कि कितना इसमें मिनिमम क्वालिफाइंग होना चाहिए, परंतु इनका कोई वो नहीं है क्योंकि फाइनल जो आपका सिलेक्शन होगा वो कट ऑफ इसमें निकाली जाएगी, उसी के आधार पर इसमें कट ऑफ है वो तैयार की जाएगी। और लेवल जो आपकी सेकेंड स्टेज है उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन है वो किया जाएगा। तो इसके बाद में आपकी जो एग्जाम होगी वो होगी स्टेज थर्ड। स्टेज थर्ड में आपका स्किल टेस्ट करवाया जाएगा। तो स्किल टेस्ट है वो आप देखते हैं हर स्टूडेंट के लिए स्किल टेस्ट है वो जो भी इसमें पास होंगे लेवल टू में जो आपकी एडवांस टेस्ट है उनके लिए स्किल टेस्ट है वो करवाया जाएगा। स्किल टेस्ट के लिए पाँच गुना कैंडिडेट है वो बुलाए जाएंगे, मतलब जितनी भी वैकेंसीज हैं उनका पाँच गुना कैंडिडेट है वो स्किल टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे। जो असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट वाली जो पोस्ट है उनमें आपके जो पीसी पर क्या किया जाएगी, टाइपिंग है वो करवाई जाएगी, अंग्रेजी टंकण परीक्षा होगी, मतलब इंग्लिश टाइपिंग है वो करवाई जाएगी। साथ में कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी आपका होने वाला है, जिसमें आपसे कोई भी मतलब एम एस वर्ड या फिर किसी और डॉक्यूमेंट्स को इसमें एडिटिंग वगैरह है वो करवाई जाएगी। साथ में प्रोफी कंप्यूटर का नॉलेज से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होंगे, तो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट ये आपका रहेगा। स्टेनो ग्रेड फर्स्ट की आपकी जो स्किल टेस्ट होगा इसमें अंग्रेजी में आपकी स्टेनोग्राफी है वो करवाई जाएगी। शॉर्ट हैंड का जो पैसेज है वो बोला जाएगा, वो आपको फिर इस शॉर्ट हैंड में आपको लिखना होगा, उसके बाद में आपको उसको कंप्यूटर पर टाइप करना होगा। और पर्सनल कंप्यूटर पर अंग्रेजी में टंकण परीक्षा है वो करवाई जाएगी। कंप्यूटर जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है वो, वो भी आपका ये रहने वाला है। तो इस प्रकार से आपका ये स्किल टेस्ट रहेगा। असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट वाली पोस्ट में सिर्फ आपकी टाइपिंग होगी और जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा और स्टेनो में आपकी स्टेनो का जो टेस्ट होता है स्किल टेस्ट वो करवाया जाएगा। तो इस प्रकार से आपके ये रहने वाली है। अंग्रेजी स्टेनोग्राफी है वो इसमें अनिवार्य है। अगर जिस स्टूडेंट को अगर हिंदी का भी ज्ञान है तो उनको प्रो क्या दी जाएगी, प्रेफरेंस दी जाएगी, मतलब उनको वरीयता है वो दी जाएगी, उनके सिलेक्शन के ज़्यादा चांसेस होंगे जिन स्टूडेंट को हिंदी भी आती है। तो ये जो आपके स्किल टेस्ट होगा ये सिर्फ आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा, इससे आपके मार्क्स है वो नहीं जुड़ेंगे। ये सिर्फ गो या नो गो बेसिस पे होगा, या तो इसमें आप पास होंगे या आप इसमें फेल होंगे। उसी के बाद आपका जो लेवल टू आपका चरण सेकंड था उसी के आधार पर आपकी जो मेरिट है वो तैयार की जाएगा, उसी के आधार पर आपका पैनल है वो इसमें बनाया जाएगा। तो ये पूरी प्रोसेस आपकी इसमें रहेगी।
आप इसके प्रीवियस ईयर पेपर है वो देख सकते हैं, हमारी जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में हम उसकी लिंक है वो आपको प्रोवाइड करा देंगे, वहाँ से आप जाकर इसको देख सकते हैं। इसके प्रीवियस ईयर में पेपर है वो किस प्रकार से पूछे गए थे, उस प्रकार का पेपर है वो आपका इस बार भी रहने वाला है। तो डियर फ्रेंड्स, NPCIL TMS में आपकी जो एग्जाम होने वाली है उसके लिए असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट और स्टेनो ग्रेड फर्स्ट के लिए हमने ये पूरा सिलेबस डिस्कस किया है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।